नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, आज अपन चर्चा करने वाले हैं दूध का वसा परीक्षण गर्बर मशीन के द्वारा कैसे करें। तो जो आप इमेज देख पा रहे हैं, ये आपकी विद्युत चालित जो गर्बर मशीन है और ये आपकी हस्तचलित गर्बर मशीन है। इस प्रकार की आपने मशीन देखी होगी जब आप डेयरी के अंदर दूध देने जाते हैं और वसा परीक्षण का अपना एक विशेष महत्व है, क्योंकि दूध के मूल्य का जो निर्धारण है वो वसा परीक्षण के आधार पर ही किया जाता है। तो इसलिए अपन चर्चा करते हैं कि इसमें कौन-कौन से उपकरण काम में आते हैं और किस प्रकार से वसा परीक्षण करते हैं। सबसे पहले आप यहाँ देख पा रहे हैं, ये आपका एक मुख्यतः पार्ट है ब्यूटाइरोमीटर, जिसके द्वारा वसा का परीक्षण करते हैं, ब्यूटाइरोमीटर है। उसके बाद में यह आपका है लॉक स्टॉपर, लॉक स्टॉपर, और आपकी ये है लॉक स्टॉपर की, लॉक स्टॉपर की, जिसके द्वारा आप जो है लॉक स्टॉपर को बड़ा करके और इसमें ब्यूटायरोमीटर में बंद करते हैं। या आप देख रहे हैं स्वचालित, जिसको नपना कह दें या इसको कह सकते हैं अपन ऑटोमेटिक, ऑटोमेटिक टिल्ट मेजर, दोनों ही ऑटोमेटिक टिल्ट मेजर हैं। ये आपका छोटे वाला है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं पीछे काफी छोटा पार्ट है, और ये है आपका एक एम एल का, जिसे तू अपन काम में लेंगे एमाइल एल्कोहल, एमाइल एल्कोहल। और आपका दूसरा जो ऑटोमेटिक टिल्ट मेजर है ये काम में लेते हैं, ये आप देख पा रहे हैं ये बड़े वाला है, और ये है 10 एम एल का, जो कि H two S O four हेतु काम में लेते हैं। उसके बाद में ये आप जिस दूध का आपको वसा परीक्षण करना है उसे तो आप दूध का सैंपल काम में लेंगे। और ये आपकी है पिपेट, पिपेट ये फिक्स होगी, इसके ऊपर ये आप देख सकते हैं फिक्स अंकित होगा, और ये होती है पिपेट दस पॉइंट सात पाँच एम एल की, क्योंकि वसा परीक्षण हेतु दूध काम में लेते हैं दस पॉइंट सात पाँच एम एल। और इन सभी जो अगर व्यापक स्तर पर, बड़े स्तर पर आपको वसा परीक्षण करना है, काफी सैंपल्स का एक साथ वसा परीक्षण करना है, तो ब्यूटायरोमीटर्स को रखने के लिए काम में लेते हैं ब्यूटायरोमीटर स्टैंड। तो शुरुआत करते हैं, वसा परीक्षण कैसे करते हैं। तो सबसे पहले जो ब्यूटायरोमीटर स्टैंड आपको मैंने बताया, उसके अंदर सबसे पहले अपन रखते हैं किसको, ब्यूटायरोमीटर को।
सबसे पहले किसको रखेंगे ब्यूटायरोमीटर स्टैंड के अंदर? ब्यूटायरोमीटर को रखेंगे। और ये आप देखें एक प्रकार का आपका ये है ब्यूटायरोमीटर। आप इस इमेज को थोड़ा कल्पना कर सकते हैं कि ये सीधी है। और सबसे पहले अपन इसमें डालते हैं H2SO4। H2SO4 डालने के लिए जो आपका ऑटोमेटिक टिल्ट मेजर है, इसमें आपका H2SO4 भरा हुआ है और इसको हल्का तिरछा करते हैं। तिरछा करने के पश्चात जो पीछे वाला ये पार्ट है, इसमें 10 ml के करीबन क्या आएगा, H2SO4 आएगा। इसको सीधा कर लेते हैं। सीधा करने के पश्चात इसमें सीधा भर, भरा जाता है। भरना, भरने के पश्चात आप देखेंगे जैसा कि इसमें ये आपका सबसे पहले आपने भर दिया क्या, 10 ml H2SO4। ये ध्यान रखें, जो आप H2SO4 काम में लेते हैं उसका आपेक्षिक घनत्व होना चाहिए एक पॉइंट आठ दो पाँच, एक पॉइंट आठ दो पाँच का आपेक्षिक घनत्व होगा। उसके बाद में दूसरा जिसमें काम में लेंगे वो काम में लेंगे दूध। तो दूध का जो सैंपल है उसको थोड़ा सा आप हिला लीजिए। हिलाने के पश्चात पिपेट के द्वारा आप इसमें दूध लेंगे और दूध की मात्रा काम में ली जाएगी दस पॉइंट सात पाँच एम एल। तो दस पॉइंट सात पाँच एम एल आप इसमें जो है पिपेट के माध्यम से ध्यान रखें, आपको सीधा H2SO4 के अंदर नहीं डालना है। और इसमें आप इसके किनारे के सारे सारे इसमें सबसे पहले आप, आ, उसके बाद में आप दूध डालेंगे दस पॉइंट सात पाँच एम एल। क्या डालेंगे आप? दूध। दूध की मात्रा क्या होगी? दस पॉइंट सात पाँच एम एल। दूसरा क्वेश्चन ये भी होता है आपका कि कितना दूध काम में लिया जाता है, दस पॉइंट सात पाँच एम एल। उसके बाद में दूध से पूर्णतः वसा को पृथक करने के लिए अपन काम में लेते हैं इसमें एमाइल एल्कोहल, ये भी ऑटोमेटिक टिल्ट मेजर के द्वारा एक एम एल के करीबन आप क्या डालेंगे इसमें, एमाइल एल्कोहल। क्या डालेंगे थर्ड नंबर पे, एमाइल एल्कोहल। मात्रा होगी कितनी इसकी, एक एम एल। ये आपको बिल्कुल क्रमबद्ध तरीके से करना है। उसके बाद में लॉक स्टॉपर जो की है उसको आपको लॉक स्टॉपर में डालना है और उसको खींच करके और इसको क्या करना है, लॉक कर देना है। क्या कर देना है इसको, पूर्णतः लॉक कर देना है। लॉक करने के पश्चात आप इसको कपड़ा लें, अगर एक ही सैंपल है या ज़्यादा सैंपल हैं तो सभी ब्यूटायरोमीटर्स के अंदर उसको डाल करके और उसको निरंतर अपन तीन चार मिनट तक के लिए हिलाते हैं, जिससे जो इसमें व्याप्त एमाइल एल्कोहल, दूध और H2SO4 ये आपस में मिल जाते हैं और इसका जो द्रव का जो रंग है वो कैसा हल्के भूरे रंग का हो जाता है। उसके पश्चात इनको सभी को मिलाने के पश्चात अपन जो आपकी गरबर सेंट्रीफ्यूगल मशीन है, उसके अंदर अपन इस ब्यूटायरोमीटर्स को डालते हैं और डालने के पश्चात आमने सामने अगर ज़्यादा मात्रा में है तो इस प्रकार से आमने सामने बैलेंस करें, जिससे वसा का सही परीक्षण होगा और उसे बंद कर देते हैं। लॉक करने के पश्चात 1100 चक्कर प्रति मिनट के हिसाब से, ध्यान रखें कितने चक्कर, 1100 चक्कर आपको जो है प्रति मिनट, प्रति मिनट की दर से चार से पांच मिनट तक, चार से पांच मिनट तक इसको बराबर आपको घुमाना है काफी तीव्र गति से। 1100 चक्कर प्रति मिनट के हिसाब से चार से पांच मिनट तक इसको घुमाना है। घुमाने के पश्चात इसको आप खोलेंगे और खोलकर और इसका जो ब्यूटायरोमीटर का जो स्टैम्प है, ये तना है, ये ऊपर होना चाहिए। इसको 70 डिग्री सेल्सियस जो जल उष्मक है उसके अंदर इसको रखते हैं, जिससे वसा का सही परीक्षण हो सके और सही ढंग से वो पृथक हो सके और उसके पश्चात इसका वसा का परीक्षण स्टेम के अंदर कर सकते हैं। अगर वसा स्टेम से नीचे हो तो आप लॉक स्टॉपर की की सहायता से इसे ऊपर या नीचे भी कर सकते हैं और इस प्रकार से आप आपके अपने दूध का जो है वसा परीक्षण कर सकते हैं। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा ज़रूर लिखें। Thank you, धन्यवाद।